Hello students, how are you? बच्चों, आज हिंदी की कक्षा में आपका स्वागत है। सभी बच्चे अपनी हिंदी की सुरभि पुस्तक, रफ नोटबुक और पेंसिल लेकर बैठ जाएं और ध्यानपूर्वक आज का सेशन अटेंड करें। बच्चों, पिछले सेशन में मैंने आपको पाठ PHIR KYA HUA का विस्तार पूर्वक अध्ययन करवाया था, तो इस सेशन में मैं आपको इस कहानी का सार लिखना बताऊंगी थ्रू कीवर्ड्स। मैं आपको इन कीवर्ड्स से सार डेवलप करना बताऊंगी। आपने स्वयं अपनी शब्दावली में कीवर्ड्स की सहायता से यह सार लिखना है। तो चलिए बच्चों, स्टार्ट करते हैं। किसी भी कहानी का सार लिखने से पहले सबसे पहले हम उसका परिचय देते हैं। तो उनके कीवर्ड्स हैं पुस्तक, पाठ, मुगल काल, अकबर, रोचक और घटना। प्रस्तुत सार हमारी हिंदी की पाठ्य पुस्तक सुरभि में संकलित पाठ PHIR KYA HUA का है। इसमें मुगल बादशाह अकबर के जीवन से जुड़ी एक रोचक घटना का वर्णन किया गया है। नेक्स्ट कीवर्ड्स हैं एक बार, बादशाह, अकबर, बीमार, नींद, रात और कहानी। एक बार की बात है, बादशाह अकबर बीमार पड़ गए। उन्होंने नींद न आने की अवस्था में रोज रात को एक कहानी सुनकर वक्त बिताने का निश्चय किया। तो नेक्स्ट कीवर्ड्स हैं बादशाह, शौक, दरबारियों, अंत, PHIR KYA HUA, परेशान, बीरबल, समस्या और हल। बादशाह अकबर के कहानी सुनने के शौक को पूरा करने के लिए उनके दरबारियों में से रोज रात को एक एक करके दरबारी आने लगे, लेकिन कहानी के अंत तक भी बादशाह का दिल ना भरता और वे अंत में बार-बार पूछते, PHIR KYA HUA, PHIR KYA HUA। दरबारी बादशाह की इस आदत से परेशान हो गए। दरबारियों ने अब बीरबल को इस समस्या का हल निकालने के लिए कहा। नेक्स्ट कीवर्ड है अगली रात, बीरबल, PHIR KYA HUA, छुटकारा, नई कहानी। अगली रात बीरबल ने स्वयं जब बादशाह अकबर को कहानी सुनाई तो आदत के अनुसार कहानी के अंत में फिर से बादशाह ने पूछा, PHIR KYA HUA? तो बीरबल ने उनकी इस आदत से उन्हें छुटकारा दिलाने के लिए उन्हें एक और नई कहानी सुनानी शुरू कर दी। तो नेक्स्ट कीवर्ड्स हैं बीरबल, जंगल, किसान, उपजाऊ, जमीन और चावल। इस कहानी में बीरबल ने कहा, बादशाह हुजूर किसी जंगल में एक बहादुर किसान रहता था। उसने अपनी झोंपड़ी के आसपास उपजाऊ ज़मीन पर चावल बीज दिए थे। नेक्स्ट कीवर्ड्स हैं पक्षी, चावल, बचाने, मटके, छेद, पक्षी, चोंच, उड़, बादशाह बार बार बीरबल, पहले, दूसरा और तीसरा। फ़सल अच्छी होने पर पक्षी अक्सर चावल के दाने लेने वहाँ आ जाते। किसान ने चावल के दानों को उन पक्षियों से बचाने के लिए बड़े से मटके में डाल दिया और उसकी बाईं तरफ़ एक छोटा सा छेद कर दिया। एक पक्षी आया और अपनी चोंच में चावल का दाना दबाकर उड़ गया। बादशाह ने फिर अपनी आदत के अनुसार पूछा, PHIR KYA HUA? बादशाह के बार बार PHIR KYA HUA के प्रश्न का उत्तर देते हुए बीरबल ने कहा, पहले एक पक्षी आया, उसने अपनी चोंच में दाना डाला और उड़ गया। फिर दूसरा पक्षी आया, फिर तीसरा पक्षी आया। इस प्रकार बार बार पक्षी आते गए और मुँह में दाना दबाकर उड़ते गए। नेक्स्ट कीवर्ड्स हैं अकबर, चिढ़कर, बीरबल, कितने, 525, दाना, बीरबल, प्रश्न, अकबर, आदत, छोड़ और नींद। आखिर चिढ़कर अकबर बादशाह ने जब बीरबल से पूछा कि अभी और कितने पक्षी आएँगे, तो बीरबल ने बताया 525। बादशाह बोले, ये पक्षी दाना लेने कब छोड़ेंगे? बीरबल ने उत्तर दिया, जब आप यह कहना छोड़ेंगे, PHIR KYA HUA? यह सुनकर बादशाह अकबर को अपनी भूल पता चल गई। अब उन्होंने कहानी सुनना भी छोड़ दिया और यह कहना भी छोड़ दिया, PHIR KYA HUA? अब उन्हें नींद भी आने लगी। हाँ तो बच्चों, है ना यह एक रोचक घटना? और पता चला कि किस तरह से बीरबल ने अपनी चतुराई से बादशाह की इस बुरी आदत को किस तरह से छुड़वाया। तो अब आपने क्या करना है, आपने अपनी शब्दावली का प्रयोग करके इस सार को मेरे बताए अनुसार स्वयं लिखने का प्रयास करना है। क्लियर? बेटा, मैंने आपको थ्रू कीवर्ड्स सार को कैसे डेवलप करना है यह बताया। अब मैं आपको नोटबुक पर यह सार कैसे लिखना है यह बताऊँगी। सबसे पहले आप ऊपर तिथि डालेंगे, यह आप हिंदी अंकों में डालेंगे। राइट साइड लिखेंगे गृह कार्य, फिर हम चैप्टर का नाम लिखेंगे, PHIR KYA HUA, और फिर उसके नीचे लिखेंगे सार। तो स्टार्ट करेंगे।
प्रस्तुत सार हमारी हिंदी की पाठ्य पुस्तक सुरभि में संकलित पाठ PHIR KYA HUA का है। इसमें मुगल बादशाह अकबर के जीवन से जुड़ी एक रोचक घटना का वर्णन किया गया है। एक बार की बात है, बादशाह अकबर बीमार पड़ गए। क्लियर? तो बच्चों, आपने देखा किस तरह से मैंने साफ-साफ ऐसे लिखा है। आपने भी थ्रू कीवर्ड्स इसी को, सार को साफ-साफ आगे कंटिन्यू करना है। तो बेटा यहाँ आप एक बात और ध्यान से देखेंगे कि आपने चैप्टर का नाम और बुक का नाम यानी कि पुस्तक का नाम सिंगल इन्वर्टेड कॉमा में लिखना है, यानी उसको हाईलाइट करना है। क्लियर? तो, तो बच्चों, अब मैं आशा करती हूँ कि आपको यह सार अच्छे से लिखना आ गया होगा। तो नेक्स्ट सेशन में हम फिर से मिलेंगे नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।